आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे आपके लिए इग्नू की पांच नई notification के बारे में, जिसमें आपके लिए theory exam result, revaluation result की भी अपडेट है और साथ ही साथ re-registration के बारे में भी बात करेंगे। तो आप इस वीडियो को इसलिए पूरा ज़रूर देखें और अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। तो अब सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं December 2022 के रिवैल्यूएशन के रिजल्ट के बारे में। अगर आपने December 2022 के थ्योरी एग्जाम्स दिए थे और उन एग्ज़ाम्स के बाद आपने किसी भी सब्जेक्ट का रिवैल्यूएशन का फॉर्म भरा था, तो रिवैल्यूएशन का जो रिजल्ट है उसकी एक और नई अपडेट आज 14 JUNE 2023 को रिलीज़ की गई है, जिसको आप चेक कर सकते हैं। इसका जो लिंक है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पर आपको अपना इनरोलमेंट नंबर डालना है और अपना रिजल्ट आप चेक कर सकते हैं। रिवैल्यूएशन का रिजल्ट December 2022 के स्टूडेंट्स के लिए। आज आपके लिए December 2022 का थ्योरी एग्जाम रिजल्ट का भी नई अपडेट जारी की गई, जो कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि 14 JUNE 2023 आपके लिए नई रिजल्ट की अपडेट यहाँ पर आपको नज़र आ रही है। तो अगर आपने December 2022 में थ्योरी एग्जाम दिए थे तो आप अपना रिजल्ट जो है वो यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि वो आपके लिए अगर किसी भी सब्जेक्ट का रिजल्ट आना आपका रह गया था किसी सब्जेक्ट का, तो वो आपके लिए आज डिक्लेयर किया गया या फिर नहीं। तो December 2022 का थ्योरी एग्जाम रिजल्ट की भी आज नई अपडेट आई है और December 2022 के रिवैल्यूएशन के रिजल्ट की भी आज नई अपडेट जारी की गई है। तीसरी अपडेट के बारे में बात करते हैं और आज आपके लिए JUNE 2022 के थ्योरी एग्जाम रिजल्ट की भी अपडेट जारी की गई। मोस्टली JUNE 2022 का जो रिजल्ट है वो सभी स्टूडेंट्स का डिक्लेयर किया जा चुका है, लेकिन अभी भी इसकी जो रिजल्ट की अपडेट है वो आपके लिए जारी की जा रही है। इग्नू के अंदर ऐसा होना नॉर्मल है, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको कई बार बताया कि इग्नू के अंदर जो रिजल्ट होता है वो एक बार में ही डिक्लेयर नहीं किया जाता, बल्कि कई सारी अपडेट्स के जरिए आपका रिजल्ट जो है वो डिक्लेयर किया जाता है। अब आप जानते हैं कि JUNE 2023 के एग्जाम चल रहे हैं, जिनका रिजल्ट की पहली अपडेट भी आपकी शायद नेक्स्ट वीक तक जारी कर दी जाए, तो उसका भी आप देखेंगे कि उसका भी 2 महीने, 3 महीने, 4 महीने तक आपको रिजल्ट की जो लगातार अपडेट्स हैं वो देखने को मिलेंगी। तो इसी तरीके से आपकी JUNE 2022 में भी जिन्होंने एग्जाम दिया था, अगर कोई सब्जेक्ट है जिसका रिजल्ट रहता है तो उसके रिजल्ट की आज भी एक नई अपडेट 14 JUNE 2023 को रिलीज़ की गई है। आपके लिए आज JUNE 2022 का रिवैल्यूएशन का रिजल्ट की भी नई अपडेट जारी की गई है, जो कि आप यहाँ पर से चेक कर सकते हैं। अगर आपने JUNE 2022 के थ्योरी एग्ज़ाम दिए थे और उनमें से किसी भी सब्जेक्ट में जो मार्क्स आपको मिले थे वो आपको सही नहीं लगे और आपने उसका रिवैल्यूएशन के लिए भेजा था, तो आपके लिए JUNE 2022 का जो रिवैल्यूएशन का रिजल्ट है उसकी आज एक और नई अपडेट 14 JUNE 2023 को रिलीज़ की गई है। आप इसको चेक कर सकते हैं।
अगर आप री रजिस्ट्रेशन July 2023 के सेशन के लिए एलिजिबल है, कौन कौन से स्टूडेंट July 2023 के री रजिस्ट्रेशन के लिए एलिजिबल हैं, उसके ऊपर मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाई है जिसको आप चेक कर सकते हैं और उसमें देख सकते हैं कि आप उसके लिए एलिजिबल है या फिर नहीं, यानी कि आपको री रजिस्ट्रेशन करना है या फिर नहीं। और अगर आपको री रजिस्ट्रेशन करना है, यानी कि July 2023 के री रजिस्ट्रेशन के लिए आप एलिजिबल हैं, तो उसकी जो लास्ट डेट है वो आप यहाँ पर अगर देखेंगे तो आपको नज़र आएगी कि last date without late fees, यानी कि बिना किसी लेट फीस के जो लास्ट डेट इस समय बता रखी है वो 15 जून 2023 बता रखी है। आज जो है वो 14 जून 2023 है, यानी कि 24 घंटे से कम का समय अब आपके पास बाकी है, 24 आवर से भी कम का समय अब आपके पास बाकी है। तो अगर आपको री-रजिस्ट्रेशन करना है तो 24 आवर्स अभी भी आपके पास हैं, आप री-रजिस्ट्रेशन कर लीजिए, क्योंकि जैसा कि इसमें बताया गया है कि last date without late fees, यानी कि इसके बाद हो सकता है कि लास्ट डेट जो एक्सटेंड की जाए उसमें आपको दो सौ रुपये तक की लेट फीस जो है वो देनी पड़ जाए। तो उसको दो सौ रुपये लेट फीस देने की बजाय अच्छा यही है कि आप अगले एक दिन के अंदर यानी कि 15 जून 2023 तक आप अपना जो री रजिस्ट्रेशन है July 2023 के सेशन का उसको पूरा कर लें। आप ऑनलाइन री रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, ऑनलाइन ही आप अपनी जो री रजिस्ट्रेशन की फ़ीस है उसको भी सबमिट कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए।